Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel AD Singh physics पर। तो हमने इलेक्ट्रॉनिक्स को स्टार्ट किया है, यूनिट हमने फर्स्ट और सेकंड यूनिट हमारी स्टार्ट है। रेक्टिफिकेशन को हम कंसिडर कर रहे हैं, रेक्टिफिकेशन के टाइप्स पढ़ रहे हैं। पहला जो टाइप्स था हाफ वेव और फुल वेव रेक्टिफायर, वो हमने कंसिडर कर चुके हैं। आज हम फिल्टर के बारे में पढ़ेंगे। फिल्टर क्या है, what is filter, filter क्या है, इसकी बेसिक डेफिनेशन क्या है और इसके टाइप्स क्या हैं, कौन-कौन से टाइप एग्जाम में इंपॉर्टेंट हैं और कौन-कौन से टाइप हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, सारे के सारे हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। अब देखिए what is filter, सबसे इंपॉर्टेंट बात, फिल्टर क्या है। कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिन्हें बहुत कम रिपल फैक्टर की आवश्यकता होती है। मैं यहाँ पर रिपल फैक्टर लिख रहा हूँ, रिपल फैक्टर। अब रिपल फैक्टर क्या है, जिसे हम उर्मी का गुणांक कहते हैं। अब हमें आउटपुट के अंदर क्या मिलता है, आउटपुट के अंदर एसी व डीसी का मिश्रण मिलता है, कॉम्बिनेशन होता है आउटपुट एसी और डीसी का। अब इनमें से जो एसी पावर की जो क्षमता होती है, एसी पावर की जो एफिशिएंसी होगी, यानी एसी पावर का जो सोर्स होगा, उसे हम क्या कहेंगे, रिपल फैक्टर आर कहेंगे। हमने ये पहले डेफिनेशन पढ़ चुके हैं, रिपल फैक्टर आर है। वो कहता है कि कुछ इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिन्हें बहुत कम रिपल फैक्टर की आवश्यकता होती है और ऐसे, ऐसे हम इसका रेक्टिफिकेशन जो होगा, दृष्टिकरण जो होगा, ऐसे इंस्ट्रूमेंट का दृष्टिकरण के लिए हमें फिल्टर की आवश्यकता पड़ी। और फिल्टर क्या करता है, उस रिपल फैक्टर को कम करता है, यानी ज़्यादा रिपल फैक्टर को क्या करेगा, वो कम करेगा। कैसे करेगा, यदि हम उस सर्किट के अंदर क्या लगा दें, कोयल लगा दें या लगा दें कैपेसिटर, क्या लगा दें, कोयल लगा दें या कैपेसिटर लगा दें। आप जस्ट हम एक एग्जांपल ले रहे हैं, फिर अपन डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे। अब देखिए ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास स्रोत है, हाफ वेव की बात कर रहा हूँ, ये फुल वेव की बात कर रहा हूँ मैं। अब इस फुल वेव के अंदर आर एल है, ये आउटपुट है। अब वो कह रहा है कि इसका रिपल फैक्टर ज़्यादा है, इसका क्या है, रिपल फैक्टर ज़्यादा है। अब रिपल फैक्टर को कम करना है, कुछ इंस्ट्रूमेंट ऐसे हैं जिसका रिपल फैक्टर कम करना है, तो मान लीजिए मैंने इसके साथ क्या लगा दिया, इसके साथ संधारित्र लगा दिया और आर एल का आर एल भी एच डी लगा दिया, यानी यहाँ मैंने कैपेसिटर लगा दिया। और जैसे ही कैपेसिटर लगाएँगे, कैपेसिटर लगाते इसके रिपल फैक्टर की उर्मी का गुणांक की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। या अपन ऐसे कह दें कि इसको, इसकी जगह हम कोयल लगा दें तो कोयल से भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इसके चार बेसिक टाइप हैं, चार टाइप हैं। फिल्टर क्या है, ऐसा, ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिसको रिपल फैक्टर को कम किया जा सकता है और हम क्या करें, उस परिपथ के अंदर, उस सर्किट के अंदर प्रेरकत्व व कैपेसिटर यानी हम संधारित्र का प्रयोग कर क्या कर बना सकते हैं, फिल्टर बना सकते हैं। ओके, तो ये बेसिक आपकी डेफिनेशन है। अब देखिए चार तरीके से फिल्टर होते हैं।
जो हम पढ़ेंगे चार तरीके से। फर्स्ट फिल्टर कहते हैं पार्श्व पथ संधारित्र परिपथ, यानी Shunt Capaciter. Shunt Capaciter यानी कैपेसिटर जो है वो क्या लगा हो, समांतर क्रम के अंदर लगा हो। सेकंड बात देखिए, ये फर्स्ट पार्ट पार्श्व पथ के अंदर लगाओ। सेकंड देखिए श्रेणी प्रेरकत्व फिल्टर। अब देखिए नाम से स्पष्ट है, श्रेणी का मतलब श्रेणी क्रम में सीरीज के अंदर लगाओ। क्या लगाओ, इंडक्टर फिल्टर, यानी हमारे पास कोयल लगी हो किसके अंदर, फिल्टर के अंदर। थर्ड बात देखिए, एल अनुभाग फिल्टर, यानी एल सेक्शन है, एल सेक्शन के अंदर क्या लगाओ हमारे पास, एल सेक्शन के अंदर कैपेसिटर लगे हो। ओके, ये भी अपन डिस्कस करेंगे। फिर आता है पाई अनुभाग फिल्टर, पाई सेक्शन फिल्टर क्या है, इसके अंदर क्या क्या लगेगा, सारे के सारे लेक्चर्स के अंदर हम डिस्कस करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है और फिल्टर को अपन बड़ी डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि आपके एग्जाम के माध्यम से क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आज फिल्टर पढ़ने वाले हैं पार्श्व पथ संधारित्र फिल्टर, Shunt Capaciter. हाँ भाई देखिए, Shunt Capaciter फिल्टर, पार्श्व पथ संधारित्र फिल्टर, जो हम पहला टाइप्स पढ़ने वाले हैं। अब बेसिकली इसके अंदर क्या होगा, मैंने आपको बताया कि नाम से स्पष्ट है Shunt Capaciter, यानी पार्श्व पथ के अंदर क्या लगेगा, कैपेसिटर लगेगा। तो इसका सर्किट डायग्राम देखिए आप, सेम उस तरीके से बनाना है आपने जिस तरीके से आपने फुल वेव रेक्टिफायर बनाया था। क्या बनाया था, फुल वेव रेक्टिफायर। ये क्या लोहे की छड़, और इसको इस तरीके से बनाना है। ओके, और यहाँ पर क्या लगेंगे, दो डायोड, डी वन और डी टू, डी वन और डी टू, और same as it is R L, ये मेरे पास आर एल है और ये क्या आउटपुट है। ओके, ये क्या है डी वन और ये डी टू, ये पी और एन सिरा है। अब यहाँ पर ई आई होगा, वो E I naught sine omega T. Okay, same as it is रखना है। अब वो कह रहे हैं कि पार्श्व पथ यानी कैपेसिटर लगाओ, कहाँ पर Shunt Capaciter लगाना है अपने को, कहाँ पर लगाना है, पार्श्व क्रम के अंदर, यानी हम सीरीज में नहीं समांतर क्रम में क्या लगा दें आप, कैपेसिटर लगा दें। अब मैंने यहाँ पर पार्श्व क्रम के अंदर क्या लगा दिया, कैपेसिटर लगा दिया, और ये मेरा क्या है, आउटपुट है, ये मेरा क्या है, आउटपुट है। ओके, तो ये आपका सर्किट डायग्राम है जो आपको बड़े ही आराम से बनाना है। आप इसको इस तरीके से बनाइएगा, सर्किट डायग्राम बनाना इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये आपका सर्किट डायग्राम। अब देखिए इसमें कौन-कौन से टाइप पढ़ने हैं। सबसे पहले आपने लिखनी है सर्किट डायग्राम। स्टेप बता रहा हूं आपको, स्टेप क्या है। पहले आपने सर्किट डायग्राम बनाना है, फिर आपने क्या करना है, सेकंड इसकी बनावट लिखनी है, इसकी स्ट्रक्चर लिखनी है, किस तरीके से इसकी स्ट्रक्चर है। थर्ड के अंदर आपने इसकी वर्किंग लिखनी है, क्या लिखनी है इसकी वर्किंग, इसकी क्रियाविधि हमारे पास किस तरीके से प्राप्त होती है। और वर्किंग के बाद फोर्थ जो है mathematical relation, mathematical relation. Okay, चार स्टेप में इसको कवर करेंगे। हमें यहाँ पर प्रूफ क्या करना है, बेसिक बात देखिए, अब जब हमें पता नहीं होगा कि हमें यहाँ पर करना क्या है, देखिए हमें रिपल फैक्टर निकालना है, क्या निकालना है? रिपल फैक्टर। और रिपल फैक्टर क्या होगा? कम निकालना है, हमें कम से कम रिपल फैक्टर निकालना है। कहने का मतलब यहाँ पर आर की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपने याद रखनी है। बस इसका फंडा एक ही है, इस फिल्टर को समझने के लिए आप रट्टाफिकेशन ना लगाएं कि समीकरण स्टार्ट की, इक्वेशंस नहीं, लास्ट तक हमें पता ही नहीं है जब तक कि हम क्या करने वाले हैं। हमें रिपल फैक्टर कैलकुलेट करना है, क्योंकि हमने डेफिनेशन के अंदर पढ़ा है किसको कम करते हैं फिल्टर के लिए, रिपल फैक्टर को कम करने के लिए फिल्टर बनाया गया है। तो हमें वैल्यू किसकी कैलकुलेट करनी है? हमें वैल्यू कैलकुलेट करनी है आर की। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन देखिए आप। तो चलिए आप करते हैं स्टार्ट इसको। अब देखिए इसकी बनावट आपने देख ली है, जैसा जैसा आपने डायग्राम बनाया वैसे आपने लिख देनी है। अब इसकी जो वर्किंग है, क्रियाविधि है, वो देख लीजिए, वर्किंग देख लीजिए आप। वर्किंग के अंदर क्या क्या लिखेंगे। अब देखिए वर्किंग के अंदर आपने लिखना है, अब जो आउटपुट जो होता है वो एसी व डीसी का क्या होता है, एसी व डीसी का कॉम्बिनेशन होता है। एसी और डीसी का मिश्रण होता है या कॉम्बिनेशन होता है, आपने दोनों लाइन लिख देनी है। ओके, अब देखिए, अब कॉम्बिनेशन होता है और एसी जो है, एसी का वह भाग क्या कहलाता है, रिपल फैक्टर कहलाता है। यानी एसी की वैल्यू को कैलकुलेट कर दें हम तो वही हमें क्या कहलाता है, रिपल फैक्टर कहलाता है। बात आपने यहाँ तक लिखनी है। फिर चले मैथमेटिकल रिलेशन के अंदर, मैथमेटिकल रिलेशन के अंदर तो मैथमेटिकल रिलेशन क्या कह रहा है, देखिए आप। अब यहाँ पर दो तरीके से वर्किंग है, बड़े ही शानदार तरीके से आपने सुनना है इसको, आपने कतई भी, अ, इसको आगे नहीं करना, वीडियोस को आपने स्टॉप करके इसको सुनना। देखिए कोई वीडियो स्टूडेंट है वो फटाफट देखने की कोशिश करते हैं कि इक्वेशन कब आए, कब हम स्टार्ट करें। अब हमने यहाँ पर कैपेसिटर लगाया है, कैपेसिटर लगाया है, इस बेचारे की वर्किंग क्या हुई। अब जब ये वर्किंग करना स्टार्ट करता है, जब ये वर्किंग करना स्टार्टिंग करेगा, अब स्टार्टिंग के अंदर क्या होगा, यहाँ पर चार्जिंग होगी, चार्जिंग और डिस्चार्जिंग, यहाँ दो वर्ड ले जाएंगे, चार्जिंग और डिस्चार्जिंग, दो वर्ड यूज कर रहा हूं, आवेशित और अनावेशित। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब ये वर्किंग करना शुरू करेगा, इस कैपेसिटर के अंदर लोड प्रतिरोध है हमारे पास आरएल, लोड प्रतिरोध आरएल है। अब ये कैपेसिटर क्या करेगा, ये संधारित्र क्या करेगा, हमने संधारित्र क्यों लगाया, हमारा काम चलाने के लिए, हमें रिपल फैक्टर को कम करना है इसलिए संधारित्र लगाया। अब संधारित्र बेचारे की कैपेसिटर की क्या वर्किंग है जो हमें दर्शानी है, देखिए आप। अब इस कैपेसिटर का यूज किया हमने, इस कैपेसिटर का यूजेबल किया। अब ये कैपेसिटर क्या करेगा, जो आने वाला आवेश होगा, जो आने वाली धारा होगी, कहां से, लोड प्रतिरोध से, उसको क्या कर लेगा, ये ऑब्जर्व कर लेगा, इकट्ठा कर लेगा।
ओके, जो कैपेसिटर होगा वो क्या करेगा, ऊर्जा को क्या करेगा, संग्रहित कर देगा, ऊर्जा को इकट्ठा कर लेगा, जिससे आरएल की क्षमता जो है, आरएल की, आरएल में जो ऊर्जा है वो कमी होगी, यानी आरएल में जो ऊर्जा की कमी है, आरएल में जो वोल्टेज की है, जो हमारे पास आरएल का वोल्टेज है वो कम होना शुरू हो जाएगा। ओके, तो देखिए अब जब कैपेसिटर लगेगा, कैपेसिटर क्या करेगा, उस ऊर्जा को संग्रहित करेगा, इकट्ठा करेगा, इस खड्डे के अंदर उस, उस क्या करेगा, उसकी ऊर्जा को इकट्ठा करेगा, और जैसे ही ऊर्जा को इकट्ठा करना शुरू करेगा आरएल में वोल्टेज की कमी होना शुरू हो जाएगी। जैसे आरएल में कमी शुरू होना शुरू हो गई तो हम क्या कहेंगे इसको, आ, इसको क्या करेंगे कि संधारित्र क्या है, कैपेसिटर क्या है, आवेशित होना शुरू हो गया, आवेशित होना शुरू हो गया। कहने का मतलब चार्जिंग होना स्टार्ट हो गया। क्या हो गया, चार्जिंग होना स्टार्ट हो गया। और यदि चार्जिंग होना स्टार्ट हो गया तो उसे क्या करेगा, एक नियत बनाएगा वोल्टेज को, आरएल को क्या करेगा, नियत बनाएगा, एक कांस्टेंट बनाएगा कि यानी एक लय के अंदर चले कि या ना तो इसकी वैल्यू अप हो ना इसकी वैल्यू कम हो, इसलिए कैपेसिटर लगाया गया। फिर डिस्चार्जिंग कब आएगी, डिस्चार्जिंग यानी अनावेशित कब आएगा, अनावेशित तब आएगा जब वह वोल्टेज को इकट्ठा कर लेगा, और जैसे ही वोल्टेज घटती है, जैसे ही वोल्टेज घटेगी क्या होगा, डिस्चार्जिंग होना शुरू हो जाएगा। यानी आरएल पर जैसी वोल्टेज कम होगी वैसे वैसे डिस्चार्जिंग होना शुरू हो जाएगा। बस इतनी सी बात की कहानी है, सिर्फ आपने ये बात आपने याद रख ली तो आपको फिल्टर समझ में आ गया। रट्टाफिकेशन नहीं करना है, रट्टा नहीं लगाना है। मैं फिर कह रहा हूं कि सिर्फ यहां कैपेसिटर का खेल क्या है, चार्जिंग और डिस्चार्जिंग को करने का है। यानी जैसे जैसे वो अपने अंदर ऊर्जा को संग्रहित करना शुरू कर देगा, आरएल के अंदर क्या हो जाएगी, आरएल के अंदर वोल्टेज की कमी होगी, और जैसे जैसे वोल्टेज कम होना शुरू होगा वैसे वैसे आवेशित होना शुरू हो जाएगा। कौन सा, कैपेसिटर, और ये क्या हो जाएगा, चार्जिंग पॉइंट पर। और आरएल जैसे ही कम हुआ, बहुत कम जाएगा तो डिस्चार्जिंग होना शुरू हो जाएगा। ओके, तो बेसिक कॉन्सेप्ट है, आपने बेसिक कॉन्सेप्ट को देखना है। मैं यहाँ पर एक ग्राफिकल रिप्रेजेंट बना रहा हूँ जिसके अंदर हमने चार्जिंग और डिस्चार्जिंग पॉइंट को दर्शाया गया है। यानी जब चार्जिंग हुई तो इस तरीके से डाउन आया, जब डिस्चार्जिंग हुई तो इस तरीके से चार्जिंग डिस्चार्जिंग। ओके, तो यहाँ पर ई एम है और ई एम की वैल्यू अपन क्या करेंगे, यहाँ से कैलकुलेट करने वाले हैं। ओके, तो बड़े ही शानदार तरीके से आपने देखना है, रट्टा नहीं लगाना, किसी भी चीज़ का आप रट्टा ना लगाएं, उसको समझिएगा। जब तक आपको समझ नहीं आएगा, आपके माइंड का जो डाउट्स क्लियर नहीं होंगे, हम इस टॉपिक को कर नहीं पाएंगे। क्योंकि ये टॉपिक्स जो है ये आने वाले समय के अंदर आप जब एमएससी PHYSICS करोगे या कोई भी आईआईटी जैम का एग्जाम दोगे या कोई भी एंट्रेंस एग्जाम दोगे तो ये टॉपिक्स तो हर बार पूछे जाने हैं, हर बार आने हैं। ओके, तो यहाँ पर मैथमेटिकल रिलेशन क्या होगा, मेरे पास आवेशित यानी चार्जिंग और डिस्चार्जिंग से संबंधित, चार्जिंग और डिस्चार्जिंग से रिलेटिंग एक इक्वेशन आती है, जिस इक्वेशन को लिखते हैं ई एम बराबर, जिस इक्वेशन को लिखा जाता है ई एम बराबर, यानी जो ई होगा, जो ई होगा वो ई मैक्सिमम होगा ई की power minus T omega L R, यानी आर एल ओमेगा। ओके, या ओमेगा एल आर लिख दीजिए या आर एल ओमेगा लिख दीजिए, यानी ओमेगा एल सी, सॉरी यहाँ कैपेसिटर है सी। ओके, तो ये हमारे पास क्या आती है, एक इक्वेशन आती है। अब देखिए, अब यदि आर एल सी जो है वो बड़ा है किससे, आर एल जो सी जो है वो बड़ा है टी से, तो यहां से जो बड़ा होगा टी से, तो then E M जो होगा वो one minus T by R L C. ये क्यों लिखा, क्योंकि आर एल जो है वो बड़ा है टी से, इसलिए एक्सपोनेंशियल जो होगा वो यहां से कैंसिल होगा। अब देखिए ये इक्वेशन क्या बनी, ई बराबर ई एम मल्टीप्लाई किया मैंने, मल्टीप्लाई करते ही ई एम टी और यहाँ पर आर एल सी, समीकरण नंबर ए, समीकरण नंबर ए फर्स्ट हमने समीकरण नंबर ए को लिखा। ओके, अब देखिए, अब यहाँ पर हमने टाइम को डिनोट करना है, जिस तरीके से टाइम चलेगा, यानी हमारे पास जो सर्कल आएगा, पहले चक्कर के अंदर चार्जिंग हुआ, दूसरे के अंदर डिस्चार्जिंग, दूसरे के अंदर चार्जिंग, पहले के अंदर डिस्चार्जिंग, तो हम यहाँ पर कहते हैं पहले चक्कर के अंदर, पहले चक्कर के अंदर यानी पहले राउंड के अंदर T is equal to capital T, यानी फिर क्या होगा, ई एम बराबर होगा ई एम माइनस का E M capital T R L C. Okay, तो ये मेरे पास क्या आई, इक्वेशंस आई। अब इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंट देखिए आप, इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंट साथ के साथ ग्राफ बनाएंगे, साथ के साथ क्या करेंगे ग्राफ। अब ई एम है वो मैक्सिमम है, अब जो हमारे पास वैल्यू आई है ई एम माइनस का ई एम टी और यहाँ पर R L C, E M T और आर एल सी, और यहाँ पर देखिए ये मेरे पास क्या आ रही है, पीक वैल्यूज आ रही है। क्या आ रही है, पीक वैल्यूज। और ये बीच का जो डिफरेंस है ये क्या कहलाता है, ई डी सी कहलाता है। ये E maximum, maximum peak value, और ये मेरे पास है लोअर वैल्यू, और ये मेरे पास है ई डी सी। और यहाँ से ई डी सी का हम फॉर्मूला लिख सकते हैं, और यहाँ से ई डी सी का हम क्या लिख सकते हैं, फॉर्मूला लिख सकते हैं। तो ग्राफिकल रिप्रेजेंट साथ साथ करेंगे, आपको कतई चिंता नहीं करनी है। मोस्ट इजी और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो मोस्ट इजी भी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है, आपने चिंता नहीं करनी है आपने। ओके, तो आरएल में होने वाली आउटपुट वोल्टेज, आरएल में होने वाली आउटपुट वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज क्या आएगी मेरे पास आरएल में होने वाली। अब मेरे पास आरएल यानी मुझे ईडीसी निकालना है, तो ईडीसी क्या होगा मेरे पास, देखिए ईडीसी क्या है, एक तो ईएम का योग है और एक इसका योग है, एक ईएम और इसका, यानी ई डैश सी का अंतर निकालूं, इन दोनों का डिफरेंस निकालूं। डिफरेंस कैसे निकालते थे, मान लीजिए मेरे पास एक दो तीन पॉइंट है, यदि मुझे इसका मीन वैल्यू निकालनी है तो मीन वैल्यू कैसे निकालते थे, टोटल कितनी संख्या है तीन, टोटल कितनी है तीन, और one plus two plus three का टोटल और यहाँ तीन, तो इसका मीन वैल्यू। तो हमें ई डी सी निकालना है, मीन वैल्यू निकालनी है, तो क्या होगा, पहले हाईएस्ट और लोअर, यानी हाईएस्ट वैल्यू ई एम और लोअर वैल्यू कितनी है E M minus E M capital T और आर एल सी। अपॉन के अंदर कितनी वैल्यू का निकाल रहे हैं अपन, दो का, डिफरेंस कितना निकाल रहे हैं, दो का। तो टोटल कीजिए, ई डी सी कितना आएगा, टू ई एम माइनस का E M capital T R L C और यहाँ पर दो, और ये दो से दो कैंसिल होगा, क्या आएगा, ये ई एम बनेगा और यहाँ पर E M capital T two R L C. तो ये समीकरण नंबर मेरी बनी बी, समीकरण नंबर बनी बी, और बी समीकरण को हमने यहाँ दिया। अब यदि मुझे मैक्सिमम डीसी निकालनी है, डीसी है ध्यान रखना, यदि ई डी सी क्या निकालना है, मैक्सिमम निकालना है, तो मैक्सिमम के लिए मैक्सिमम जीरो होगा, तो ई डी सी जो मैक्सिमम आएगा वो क्या आएगा हमारे पास, E M T two R L C. तो ये मेरे पास आ गया E maximum D C. Okay, E maximum D C. और इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंट कैसे होगा, इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंट देखिए आप, अब क्या हो रही है, चार्जिंग से डिस्चार्जिंग, चार्जिंग से डिस्चार्जिंग, यानी ऊपर की ओर से, और यहां से क्या था, पहले ऊपर फिर नीचे, पहले ऊपर, और यहां से जो वैल्यूज आ रही है मेरे पास, पहले चार्जिंग से डिस्चार्जिंग। अब यहां पर पीक वैल्यू मेरे पास कितनी आई थी, इस पॉइंट पर ई एम प्लस क्या आया था, E M T R L C, और यहाँ क्या आया था, ई एम माइनस का E M T R L C, और ये बीच का डिफरेंस कितना है, E D C maximum, E D C कितना है, मैक्सिमम। ओके, तो ये मेरे पास प्राप्त हुआ, और ये मेरे पास दो ग्राफिकल रिप्रेजेंट क्या हुए, प्राप्त हुए। कैलकुलेशन करेंगे। अभी तो हमने ई डी सी की वैल्यू निकाली है, हमें चाहिए क्या, हमें रिपल फैक्टर चाहिए, तो रिपल फैक्टर की ओर मूव करेंगे अपन, और रिपल फैक्टर के लिए पहले मीन वैल्यू कैलकुलेट कर लें, मीन वैल्यू किस तरीके से हमारे पास प्राप्त होती है। अब देखिए, अब क्या करेंगे, अब हमें कैलकुलेशन करनी है, अब हमें रिपल फैक्टर की ओर मूव करना है। तो रिपल फैक्टर क्या, फॉर्मूला क्या है, देखिए आप, अब अपन अपने एम की ओर मूव कर रहे हैं, हमारा एम क्या है और इस एम से हम क्या कैलकुलेट करने वाले हैं। ओके, तो हमारा एम क्या है, देखिए आप, हमें चाहिए रिपल फैक्टर। क्या चाहिए, रिपल फैक्टर। Are की वैल्यू चाहिए, आर क्या होगा, E dash R M S upon E D C, E dash R M S, यानी रूट मीन स्क्वायर, वर्ग माध्य मूल मान चाहिए किसका, ई डैश का, आउटपुट वैल्यूज का। तो ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। हमारे पास ई डी सी है, ई डी सी की वैल्यू है, परंतु E dash R M S नहीं है। तो E dash R M S value कैसे आएगी, कैसे आएगी? यदि मैं E डैश ए सी कैलकुलेट कर दूं, ई डैश ए सी, और ई डैश ए सी का मतलब आउटपुट वोल्टेज जो है वो किसके बराबर होगी? देखिए हमने स्टार्टिंग के अंदर पहला फॉर्मूला पढ़ा था, ये वाला फर्स्ट फॉर्मूला पढ़ा था, कौन सा? ये वाला, यानी जो ई है, यानी ई, ई जो है वो किसके बराबर है? ई मैक्सिमम माइनस का E M capital T two R L C. Okay, तो ये हमने पढ़ा था स्मॉल टी वाला, यानी स्मॉल टी और R L C, small T R C. Okay, अब देखिए यदि मैं E D A C calculate कर दूं और ये क्या है, E maximum A C, E maximum है और माइनस का E M small T R L C. और अभी हम पढ़ के आए हैं जस्ट ई मैक्सिमम सी, यानी ई मैक्सिमम जो मेरे पास वैल्यू आती है ई मैक्सिमम की, तो ई ए सी क्या आएगा यहाँ पर ई ए सी के लिए E M, E M capital T two R L C और माइनस का E M small T R L C. कुछ भी नहीं किया, जस्ट हमने ई मैक्सिमम की वैल्यू को पुट किया है। अब देखिए, अब कॉमन लीजिए आप, कॉमन लेने के लिए इसके पैर में दो है, इसके पैर में दो नहीं है, दो से ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, दो से नीचे कर दो, सेम हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए two R L C, okay, two R L C common, one by, और यहाँ ई एम भी कॉमन आ गया, तो बचा क्या, T minus two T, T minus two T, और ये मेरे पास वैल्यू किसकी आ गई, ई ए सी की वैल्यू आ गई, क्या आ गई, ई ए सी की। और यहाँ से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, E dash R M S, E dash R M S, R M S क्या होगा, रूट में ई ए सी की स्क्वायर, रूट में ई ए सी की स्क्वायर हमारे पास कैलकुलेट हो जाएगी। यानी इसको ई डैश मान लेते हैं अपन, ई डैश ए सी मान लेते हैं, तो कैलकुलेट करने के लिए E dash R M S, या इसको ई ए सी मान लो, E R M S calculate कर लो, एक ही बात है। डैश लगाना डैश लगा दो, नहीं लगाना नहीं लगा दो। कंफ्यूज होने के लिए डैश लगाया जाता है कि आप ई से वैल्यू को कंफ्यूज ना कर दें, मिक्स ना कर दें। ओके, तो हम आर एम एस की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, आर एम एस किस तरीके से प्राप्त होता है। तो देखिए आप, अब हम R M S value calculate करने के बाद रिपल फैक्टर की ओर मूव करेंगे और रिपल फैक्टर जैसे ही आएगा और वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा, और वही हमारा क्या होगा, आंसर। देखिए हमें कैलकुलेट करना है E dash R M S root में ई डैश ए सी की स्क्वायर। ओके, तो ई डैश ए सी कितना आया मेरे पास, E dash R M S, E dash A C root के अंदर E M upon two R L C T minus two T की, अब सारे की कितनी है, स्क्वायर है, सारे की कितनी है, स्क्वायर। ओके, सारे की कितनी है, स्क्वायर हमारे पास प्राप्त हुई। और इसको खोलने का तरीका क्या होगा, जस्ट हमने लिखना है E dash R M S जो है वो जीरो से, ई डैश जो आर एम एस है वन से टी, जो लिमिट कितनी है जीरो से टी, यानी वन बाई टी, और यहाँ पर E dash A C D, E dash A C और यहाँ पर क्या आएगा डी टी, यानी ई डैश ए सी की स्क्वायर और यहाँ पर आ जाएगा डी टी।
ओके, अब देखिए E dash R M S one by T, zero से टी, अब ई डैश के टी की वैल्यू रखिए आप, E M two R L C, यहाँ पर T minus two T, T minus two T, okay, तो ये वैल्यू हमारे पास आई और यहाँ से क्या आ जाएगा डी टी। अब क्या आएगा E dash R M S, ये सारा बाहर, E M two R L C T, okay, और यहाँ पर क्या आएगा जीरो से T, T minus two T, okay, और यहाँ से D T, T minus two T, और यहाँ पर क्या आ जाएगा मेरे पास डी टी आ जाएगा। ओके, तो ये वैल्यू मेरे पास क्या हुई एज इट इज़ प्राप्त हुई। अब हमारे पास ये रूट फॉर्म के अंदर है, हम रूट फॉर्म के अंदर लिख देंगे इसको E dash R M S, क्या आ जाएगा E dash R M S, तो ये स्क्वायर था और यहाँ E dash R M S calculate करें तो यहाँ पर तो ये रूट के अंदर सारा फॉर्मेशन आ जाएगा। क्या आ जाएगा रूट के अंदर सारा फॉर्मेशन आ जाएगा। तो रूट के अंदर आते ही ये सारी वैल्यू हमने क्या, क्या कैसे कैलकुलेट करनी है इसको, टू टी अपॉन, ओके, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी। अब यहाँ पर हम रूट फॉर्मेशन के अंदर लिखें इसको E M two R L C और यहाँ वन बाई टी आ गया, इसकी स्क्वायर यहाँ वन बाई टी और यहाँ जीरो से टी क्या आएगा T minus two T D T, okay, ये सारा बाहर आएगा E dash R M S के रूप में, E M two R L C और यहाँ रूट फॉर्मेशन के अंदर हम क्या लिखेंगे वन बाई टी और यहाँ जीरो से T, T minus two T D T. सिर्फ इंटीग्रेशन करना आपने और कुछ भी नहीं करना, जस्ट इंटीग्रेशन करना है। कीजिए इंटीग्रेशन, किस तरीके से इंटीग्रेशन होगा इसका देखिए। अब वन बाई टी बाहर है, टी का क्या होगा टी स्क्वायर, टी का टी स्क्वायर बाई टू और यहाँ टू टी, टू टी का क्या हो जाएगा टी, टी स्क्वायर का टी स्क्वायर बाई टी। यहाँ देखिए आप E dash R M S E M two R L C, okay, तो ये रूट में आ रहा है one by T as it is, one by T as it is, क्या आ जाएगा one by T as it is आते ही T square T, T square T minus का, अब इस टू टी का करेंगे, टू टी का क्या हो जाएगा यहाँ पर फोर टी क्यूब अपॉन, इसका भी करेंगे अपन four T cube upon three minus का four T cube upon three minus का क्या आ जाएगा माइनस का four T minus T square by two minus का four T T square by three, okay, तो ये मेरे पास आ गई वैल्यूज, ये आगे इस तरीके से इंटीग्रेशन इसका होगा। तो लिमिट रखेंगे अपन E M two R L C और यहाँ पर क्या आ जाएगा वन बाई टी, क्या आ जाएगा मेरे पास वन बाई टी, ओके, तो टी के रिस्पेक्ट करना है, स्मॉल टी है, ध्यान रखना आप, थोड़ा सा चेंजिंग कर लेना आप, स्मॉल टी है, हमने यहाँ पर स्मॉल टी रखना है क्योंकि डी टी के रिस्पेक्ट है, स्मॉल टी है।
Okay, तो ये मेरे पास आ गया इंटीग्रेशन। सोल्व करेंगे अपन, सोल्व कीजिए आप, क्या बना मेरे पास यहाँ पर T cube common, capital T रखेंगे यानी वन बाई टी रखेंगे, तो टी स्क्वायर टी माइनस का फोर टी क्यूब माइनस का four T cube upon three, यहाँ कितना आ गया टू, वहाँ थ्री की जगह शायद थ्री इंटू टू यानी इसको आ जाएगा ये हमारे पास टू, यहाँ टू आएगा। ओके, तो ये मेरे पास आ गई। अब क्या आएगा E M two R L की पावर सी, यहाँ पर टी क्यूब देखिए ये टी क्यूब बना, ये टी क्यूब, ये टी क्यूब, तो T cube upon T, okay, T cube upon T, तो यहाँ T cube upon T common आया, टी क्यूब अपॉन टी, क्या बचा वन माइनस, ये कितना बच गया फोर माइनस टू, और ये कितना बच गया मेरे पास फोर माइनस यानी फोर बटे थ्री माइनस का ये कितना बच गया टू। ओके, तो दो में से एक माइनस वन यानी ई एम की वैल्यू कितनी आ गई two R L C root में, यहाँ टी स्क्वेयर आ गया, टी स्क्वेयर आते ही one minus four by three, ये क्या बना four by three minus one, क्या बना four by three minus one, तो यहाँ पर ये पॉजिटिव वैल्यू है already four by three minus one. Okay, तो ये क्या आ गया ई एम की value two R L C, यहाँ टी, और ये क्या बना four by three minus one, और ये क्या आ गया E dash R M S, क्या बन गया E dash R M S की वैल्यू हमारे पास एज it तैयार हुई। ओके, तो इसको थोड़ा सा और सोल्व करेंगे अपन, थोड़ा सोल्व कर, सोल्व करते ही E dash R M S जो है वो ई एम की टी यहाँ पर two root three R L C, तो ये मेरे पास बनी एज it is value समीकरण नंबर सी। क्या बनी समीकरण नंबर सी हमारे पास तैयार हुई। और हमें चाहिए क्या, हमें, हम अपने खुद मुद्दे पर आते हैं, हमें वैल्यू चाहिए आर की। आर क्या था E dash R M S upon E D C, क्या था ई डी सी, तो आर की वैल्यू हमने लिखनी है यहाँ से, क्या आएगा E M T two root three R L C upon के अंदर E D C, E D C हमने इरेज कर दिया। ई डी सी की वैल्यू कितनी थी E M minus E M T R L C, E L T R M C. Okay, तो ये वैल्यू हमने यहाँ पर नोट करनी है, और यहाँ टू आर एल सी था। जस्ट कुछ नहीं किया, सिर्फ आपने उर्मिका गुणांक यानी रिपल फैक्टर की वैल्यू को कैलकुलेट किया है, रिपल फैक्टर की वैल्यू को कैलकुलेट किया है। बस कैलकुलेशन करनी है आपने, कीजिए कैलकुलेशन किस तरीके से होगी। अब यहाँ ई एम टी है, E M T two root three R L C upon के अंदर कैलकुलेशन करो, E M two R L C minus का ई एम टी अपॉन के अंदर टू आर एल सी अपॉन के अंदर two R L C, calculation कीजिए यहाँ पर। बस जस्ट कुछ भी नहीं है, इस डेरिवेशन का लास्ट पार्ट है। आर की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली है, तो क्या आएगा ई एम टी यहाँ से। अब देखिए आर की value E M T upon के अंदर two root three R L C into Two R L C upon के अंदर E M two R L C minus का ई एम टी। ओके, तो यहाँ से देखिए दो से दो कैंसिल और यहाँ आर एल से आर एल कैंसिल, सी से सी कैंसिल। ओके, तो क्या आएगा मेरे पास यहाँ ई एम टी अपॉन के अंदर root three into E M two R L C minus का ई एम अपॉन टी, और ये मेरे पास आ गई रिपल फैक्टर की वैल्यू। ये वैल्यू आते ही हम यहाँ पर क्या कहेंगे, आर एल जो सी है वो लेस देन है टी बाई टू के, किसके है, लेस देन है टी बाई टू के या टी के लेस देन है। तो ऊपर क्या आ गया मेरे पास, जो ऊपर जो वैल्यूज आ जाएगी टी डैश टू के लेस देन है, तो यहाँ ई एम की वैल्यू आ रही है कॉमन, पहले ई एम की वैल्यू को कैंसिल करेंगे, ई एम टी आ गया यहाँ पर, यहाँ पर थ्री आ गया और यहाँ पर टू आर एल सी आ गया माइनस का टी आ गया। ओके, और ई एम कॉमन आ गया, तो ई एम को कैंसिल कीजिए पहले, जो वैल्यू कैंसिल होने वाली है कैंसिल कीजिए, रूट थ्री यहाँ पर to R L C minus का टी। अब वो कह रहा है कि ये इससे वैल्यू क्या है, बड़ी है आर एल सी को छोड़ने पर, तो आर एल सी को छोड़ेंगे, छोड़ते ही ये पार्ट जीरो, तो क्या आ गया मेरे पास T upon root three two R L C. Okay, तो आंसर क्या बना मेरे पास, दो root three R L C. तो ये मेरे पास आया ripple factor, that is answer, that is answer. मुश्किल नहीं है यहाँ तक पहुँचने के लिए, हमें तीन चार स्टेप को आ, करना ज़रूरी है, क्योंकि हमें स्टेप बाय स्टेप चलेंगे और स्टेप बाय स्टेप आपका आंसर तैयार होगा। ओके, घबराना नहीं है, बस आपने स्टेप बाय स्टेप को कंप्लीट करना है। ओके, अब यहाँ पर दो केसेस हैं, वो भी अपन डिस्कस कर लेते हैं। दो केसेस कैसे आएंगे, जब रिपल फैक्टर कितना होगा और जब रिपल फैक्टर की वैल्यू कितनी होगी। ओके, तो दो केसेस हम डिस्कस कर रहे हैं, केस फर्स्ट और केस सेकंड, केस फर्स्ट और केस सेकंड, और यहाँ केस सेकंड। केस फर्स्ट कह रहा है कि टी की वैल्यू जो है वो कितनी ली जाए, टी की वैल्यू टी बाई टू ली जाए, यानी टी की वैल्यू, टी की वैल्यू कितनी ली जाए, वन बाई एफ ली जाए, वन बाई एफ ली जाए। तो यहाँ वन बाई एफ लेंगे तो क्या होगा, आर वैल्यू कितनी आ जाएगी, कैपिटल टी है हमारे पास फॉर्मूला दो root T R L C, तो ये इसको वन बाई एफ लेंगे, one by two by root three R C F. Okay, तो ये मेरे पास answer, first case complete. Okay, second case क्या कह रहा है, सेकंड केस के अंदर कह रहा है यदि टी की वैल्यू ली जाए हमारे पास वन बाई टू एफ ली जाए तो क्या होगा, आर की वैल्यू टू एफ लेनी है, तो यहाँ पर two root three R L C यहाँ टू एफ आ जाएगा। ओके, टू और टू फोर, तो यहाँ four root three R L C आ जाएगा। ये मेरे पास रिपल फैक्टर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, रिपल फैक्टर। तो दो केस आपने कंसीडर करने हैं। ओके, दो केस आपने कंसीडर करने हैं।
ओके, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्या किया हमने यहाँ पर, हमने कैपेसिटर लगाया था, Shunt Capaciter, यानी पार्श्व क्रम के अंदर संधारित्र लगाया था, उसके लिए हमने फिल्टर पढ़ा था। फिल्टर क्या होता है, जो रिपल फैक्टर को कम कर दे, और यहाँ पर रिपल फैक्टर की वैल्यू को क्या करेगा, ये कम करेगा। इस फॉर्मूले की सहायता से हम रिपल फैक्टर को क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, और हम ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम नए टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे, और आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट वीडियो है। आने वाले लेक्चर्स इसी वीडियो के माध्यम से, इसी लेक्चर के माध्यम से अपन करने वाले हैं। अंत तक जरूर देखिएगा। यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि सारे के सारे विद्यार्थी इस पाठ्यक्रम का, इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से इस PHYSICS के पाठ्यक्रम का लाभ उठा सकें। आने वाले जो आपके यूनिवर्सिटीज़ एग्जाम आ रहे हैं उसमें आपको यह सहायता देंगे, मदद देंगे। किसी प्रकार की कोई भी सहायता हो, नोट से संबंधित, स्टडी मटेरियल से संबंधित, क्वेश्चन से संबंधित, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हमें मेल कीजिएगा और या हमारे व्हाट्सएप नंबर पर डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। हम अब विद्यार्थियों के सहयोग के लिए इस YouTube channel के माध्यम को ओपन किया है। आपका सहयोग मिला तो हम नए लेक्चर्स में और मिलेंगे। हम 5 ईयर की सीरीज़ को भी शुरू करने वाले हैं आप सभी विद्यार्थियों के सहयोग से। ओके, तो आप घर रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा, यही हमारे आपसे क्या है कामना है। Thank you.